हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए न्यू टॉपिक लेके आया हूँ। OHT ओवरहेड टैंक का राफ्ट का बीबीएस कैसे बनाते हैं, राफ्ट का कटिंग लेंथ कैसे निकालते हैं। किसी भी ओवरहेड टैंक का OHT हो, ESR, OHSR, overhead tank का हम राफ्ट का बीबीएस कैसे निकालते हैं, पूरा इस वीडियो में डिटेल से आपको समझाने वाला हूं कि राफ्ट का कटिंग लेंथ निकालने के लिए कैसे आसान और इजी प्रोसेस होता है। तो वीडियो का पूरा अंत तक देखिए, एक स्टेप भी मिस मत कीजिएगा, तभी आपको क्लियर समझ में आएगा। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं इस वीडियो में पूरा डिटेल से आज बताऊंगा कि हम राफ्ट का बीबीएस कैसे निकालते हैं, तो वीडियो में पूरा आप अंत तक बने रहिए। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों के सामने ये दिख पा रहा होगा हमारा OHT ओवरहेड टैंक का ये हमारा राफ्ट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारा ये जो है सेक्शन जो दिख रहा है details of foundation raft M twenty five का इसका ग्रेड लिखा हुआ है। यहाँ पे आप लोग को एरो, एरो जो दिख रहा होगा ये हमारा राफ्ट का पूरा सेक्शन काटा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे ये कॉलम है, कॉलम से यहाँ जो हमारा एरो आ रहा है स्लोप में है, फिर अंदर की तरफ भी स्लोप में है, यहाँ पे बीच में हमारा खाली नहीं है। फिर यहाँ कॉलम से इस साइड भी बाहर जिस स्लोप में है और ये हमारा अंदर में भी स्लोप में है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका आपको आप लोगों का मैं पूरा डिटेल्स इस वीडियो में बताऊंगा कि इसका हमारा कटिंग लेंथ कैसे निकालना है। पूरा मैं इस वीडियो में पहले आपको पूरा डिटेल से पूरा इसका समझा देता हूँ, पूरा इसे कैलकुलेशन में आप लोगों को पूरा डिटेल्स अच्छे से समझा देता हूँ कि इसका क्या है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने दिख पा रहा होगा ये हमारा डाया जो कितना दिया है नाइन पॉइंट एट दिया हुआ है, ठीक है। ये हमारा सेंटर से यहाँ पर कितना दिया फोर पॉइंट नाइन इधर है, फोर पॉइंट नाइन इधर है। ये जो हमारा पेन से कट करके लिखा है चार सौ पचास एम एम, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारा कितना था फोर हंड्रेड था, ये ऊपर उठा हुआ है तो ये चार सौ पचास यहाँ से यहाँ तक हो गया, ठीक है। तो ये हमारा इधर स्लोप में है, फिर इधर स्लोप में है, फिर इधर स्लोप में है। तो इसका आप लोगों का डाया क्लियर हो गया। मैं इसका पूरा स्टील सेक्शन का मैं आपको पहले समझा देता हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों के सामने ये दिख पा रहा होगा ये हमारा स्टील सेक्शन का राफ्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर कॉलम से इस टाइप में आपका स्लोप में दिखेगा, फिर यहाँ से अंदर में जा जाएगा बीच सेंटर में, यहाँ पर स्लोप में दिखेगा जो हमारा, ठीक है। तो हमारा इसका जो रेडियस हमारा सेंटर से यहाँ तक आउटर का जो रेडियस कितना दिया है फोर पॉइंट नाइन दिया हुआ है, ठीक है। ये हमारा कॉलम का आउटर साइड में कितना दिया थ्री पॉइंट टू फाइव दिया है, इनर साइड में कितना दिया टू पॉइंट एट फाइव दिया है, ठीक है। और यहाँ से हमारा जो ये जो रेडियल बार जो स्टार्ट होगा जो हमारा बाहर की तरफ जाएगा वहाँ से कितना दिया है टू पॉइंट जीरो फाइव मीटर दिया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप देखिएगा ये हमारा यहाँ पर जो एरो हमारा दिख रहा है जो सिस्टम पे, ये एरो से जो यहाँ ये स्टील जो जा रहा है ये हमारा रेडियल बार है, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमारा आपका जो यहाँ से देखिएगा मैं इस एरो से जो अपना आके यह कॉलम तक खत्म हो रहा है, ये हमारा स्क्वायर मेश जाल पहले अंदर में बिछेगा।
ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारा स्क्वायर में जाल यहाँ पर रहेगा, फिर ये कॉलम के साथ में हमारा रिंग बीम रहेगा, जो रिंग बीम इसमें दिया है टू लेग दिया हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये यहाँ से जो यहाँ से जा रहा है, ठीक है, यहाँ से देखिए, यहाँ से ये एरो के साथ जो यहाँ पे जा रहा है ये हमारा रेडियल बार है, और ये जो यहाँ से एरो जो देखिएगा आप यहाँ पर आ रहा है स्क्वायर मेश बार है। जो स्क्वायर मेश बार है कि बारह एम एम डाया का hundred centre to centre spacing है। ठीक है, two point eight five metre radius both ways on the both face. ठीक है, दोनों साइड से हमारा मतलब स्क्वायर मेश में इधर से भी और इधर से भी दोनों का स्पेसिंग सेम टू सेम हंड्रेड का ही रहेगा जो स्क्वायर मेश रहेगा। ठीक है, उसके बाद ये हमारा रेडियल बार आएगा, यहाँ पर एल देके फिर यहाँ पर हल्का आपको उठा हुआ दिख रहा है, और यहाँ पर कॉलम के साथ में हमारा टू लेग बीम आ जाएगा। फिर बीम से ही हमारा ये कॉलम का कॉलम के लिए स्टील ऊपर लग जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं सबसे पहले आपको स्क्वायर में जाल का समझा देता हूँ, फिर उसके बाद बीम का पूरा डिटेल समझा दूंगा, फिर रेडियल बार का कटिंग लेंथ मैं आपको समझा दूंगा। टोटल यहाँ पर डिस्टेंस आपको दिखा हुआ है सेंटर से जहां तक हमारा ये स्क्वायर में जाल जा रहा है। देखिए यहाँ 2.85 जो लिखा हुआ है ना, 2.85 तक हमारा सेंटर से यहाँ तक आ रहा है। फिर ये सब टोटली हमारा यहाँ पर डिस्टेंस लिखा हुआ है, कॉलम का जो डाया है चार सौ एम एम डाया है। तो मैं आपको सबसे पहले स्क्वायर मेश को सेक्शन दिखा देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये हमारा जो एरो है, एरो ये हमारा सेंटर से यहाँ पे जो हमारा जो पिंक कलर में जो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, ये हमारा ग्रीन कलर में जो यहाँ से देखिए सेंटर से ये यहाँ तक जा रहा है, हमारा पूरा ये स्क्वायर में ये स्क्वायर में जाल दिया हुआ पूरा सर्कल में। इसका स्क्वायर तो इसका हम ऑलरेडी हम एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको डिटेल से समझा देता हूँ कि हमारा सर्कुलर कोई भी राफ्ट है तो उसका हम कटिंग लेंथ कैसे निकालेंगे। ठीक है, स्क्वायर में हमारा ये जाल है तो और ये हमारा पूरा एक एक स्टील का मैं इसमें आपको डिटेल से समझा देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, हंड्रेड टू हंड्रेड स्पेसिंग है, उसके बाद बीम का, फिर उसके बाद रेडियल बार मैं आपको बता दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारा प्लान ऑफ फाउंडेशन राफ्ट का है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर टोटली आपका डिस्टेंस दिया हुआ है, सेंटर से देखिए यहाँ तक कितना है two point two point zero five metre. तो हमारा जो स्क्वायर में जाल कहाँ तक गया हुआ है, two point eight five metre तक गया हुआ है। ठीक है, यहाँ तक। ठीक है, तो हमारा रेडियस पता है तो हम इजीली हम इसका स्क्वायर में इसका कटिंग लेंथ निकाल लेंगे, वो मैं आपको पूरा बना के समझाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, जो हमारा स्क्वायर में जो जाल था हमारा बीच सेंटर में आना था, तो हमारा यहाँ से कितना हाफ दिया हुआ है, टू यहाँ से लेके यहाँ तक कितना दिया, 2.85 मीटर दिया हुआ था। ठीक है, तो इधर भी हम इसको ऐड करेंगे तो हमारा टोटल कितना हो जाएगा, 5.7 मीटर हो जाएगा। और जो हमारा स्पेसिंग जो है हंड्रेड टू हंड्रेड हमारा स्पेसिंग दिया हुआ है बारह एम एम डाया का। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमें आपको यहाँ से मैं आपको पूरा यहाँ से हमारा यहाँ तक का कटिंग लेंथ हमारा निकालना है। ठीक है फ्रेंड्स, जब हमको यहाँ से यहाँ तक का हमारा कटिंग लेंथ पता है कितना है, 2.85 मीटर है। ठीक है, ड्राइंग में कितना दिया वो मैं एक बार दिखा देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, आप ध्यान से देखिए यहाँ पे कितना दिया हुआ है, 2.85 मीटर सेंटर से कहाँ तक, जहाँ तक अपना स्क्वायर मेश गया, तो हमारे यहाँ से यहाँ हमारा रेडियस पता चल गया तो हम उसका कटिंग लेंथ निकाल लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा 2.85 मीटर कहाँ से सेंटर से यहाँ तक का दिया, तो फिर इसका फाइव पॉइंट कितना हो गया, फाइव पॉइंट सेवन मीटर हमारा इसका डाया हो गया, ठीक है। तब हमको यहाँ से यहाँ तक रेडियस पता है, तब हमको क्या क्या निकालना है, यहाँ से हमारा कितना स्पेसिंग पता है, तो हम इसका सीधा पाइथागोरस फार्मूला का यूज करके हम सीधा हम इसका, ठीक है, ये हमारा क्या है बी बी बार है, तो हम इसका ये जो हमारा कितना है बी वन है, ठीक है। फर्स्ट को मान लीजिए बी, ये हम हमारा मान लीजिए बी वन, फिर इसके बाद बी टू, ऐसे ही सबका कटिंग लेंथ हम निकालते जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं आपको एक बार पाइथागोरस फार्मूला में दिखा देता हूँ। यहाँ पर जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे होंगे ये हमारा सेंटर है, सेंटर से यहाँ तक कितना दिया 2.850 मीटर दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ से देखिए सेंटर से यहाँ जो सर्कल जो जा रहा है ऐसे सर्कल घूमता हुआ आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ से यहाँ तक कर दिया है कितना 2.85 मीटर, ठीक है। ये हमारा आर हो गया, आर मतलब कि यही हमारा एच हो गया, ठीक है। हमारा क्या निकालना है, बी वन निकालना है, हमको बी तो पता ही है, ठीक है। हमको कहाँ से यहाँ से यहाँ तक का हमको कटिंग लेंथ निकालना है, एक लेंथ पता है तो हमको क्या निकालना है, बी वन निकालना है। इसके बाद जो आएगा यहाँ पे ये बी टू आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमको बी पता है, बी वन है, बी टू है, ठीक है। तो वैसे ही सेम टू सेम हमको यहाँ से यहाँ तक का हमारा पता है 2.85 मीटर, यानी वही हमारा एच हो गया। हमको निकालना है यहाँ से बेस, बी वन जो होगा हमारा बेस हो जाएगा, ये हमारा परपेंडिकुलर हो जाएगा, इसका जो हाइट कितना है, जो वो स्पेसिंग होगा वही हमारा परपेंडिकुलर हो जाएगा 100 एम एम, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ से यहाँ तक 100 एम एम, ये तो हमको निकालना है बी वन, यानी बेस निकालना है, एच हमको पता ही है, तो हम सीधा इसमें फार्मूले में पुट करेंगे। आप लोगों को फ्रेंड्स तो पता ही है Pythagoras formula H H square is equal to P P का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर, ठीक है फ्रेंड। तो हमारा पी को, ठीक है, पी का स्क्वायर हम हमको ये, ये फार्मूला होता है पाइथागोरस का, H square is equal to P square plus perpendicular के स्क्वायर प्लस बी बेस का स्क्वायर, ठीक है फ्रेंड। तो हमको तो बेस निकालना है, तो बी वन बेस मतलब बी वन ही है हमारा, तो बी वन के square root under H square minus P square करना है, तो एच हमको पता है, यहाँ पर देखिए 2.85 मीटर हमने इस यहाँ पर डाल दिया, पी पता है कितना 100 एम जो स्पेसिंग था वही हमारा पी हो जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे, फिर इसका हम करेंगे तो जब कैलकुलेशन करके आएंगे तो कितना आएगा 2.85 मीटर हमारा कटिंग लेंथ आएगा। किसका कटिंग लेंथ आया हमारा, यहाँ से यहाँ तक का तो पता था ड्राइंग में दिया हुआ जो रेडियस वही हमारा फर्स्ट बी हो गया। अब हमको निकालना है यहाँ से यहाँ जो स्पेसिंग हो रहा है वो हमारा परपेंडिकुलर हो गया। यहाँ पर आप समझिए, यहाँ सेंटर से यहाँ तक 2.85 मीटर जो हम यहाँ से यहाँ तक गए वो, वो हो गया हमारा एच यानी 2.85 मीटर। जब यहाँ से यहाँ गए ये हमारा जो स्पेसिंग दिया हुआ वो हम हो जाएगा परपेंडिकुलर। अब हमको यहाँ से यहाँ तक का लेंथ निकालना है बी वन, वो हो जाएगा हमारा बेस। तो जब बेस बेस निकालने के लिए सीधा फार्मूला होता है B square into H square minus P square, तो एच पता है पी पता है, तो हम सीधा इसका हम बी वन का कटिंग लेंथ निकाल लिया। बी वन मतलब यहाँ से, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का हमारा बी वन। वैसे ही सेम टू सेम हम बी टू का निकाल लेंगे। जब हम बी वन निकल गया, इसमें टू से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इस साइड का निकल जाएगा, ठीक है। फिर जब वो ये टू से किए इस साइड का निकल गया, फिर उसमें टू से करेंगे तो हम इस साइड का भी निकल जाएगा, ठीक है। या फिर ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा बी वन जब यहाँ से यहाँ तक पता है टू करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक पता चल जाएगा। जब ये हमको बी वन निकल गया, फिर इसमें मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो ये इसका लेंथ जो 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 लेंथ इधर का होगा सेम टू सेम वैसे ही इधर का लेंथ होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो वैसे ही हमको कैलकुलेशन अपने को पूरा पाइथागोरस फार्मूला से इसको निकाल लेगा निकाल लेना होगा।
ठीक है फ्रेंड्स, तो आशा करता हूँ आप लोग इस वीडियो में ज़रूर यहाँ पे आप सीख गए होंगे कि यहाँ से जो स्क्वायर मेश में जो जाल रहता है यहाँ से यहाँ तक का स्क्वायर मेश में जो निकलना है तो उसको पाइथागोरस फार्मूला का यूज करके हम इसका कटिंग लेंथ हम निकाल लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपको अब रिंग बीम का दिखाता हूँ, रिंग बीम का कटिंग लेंथ कैसे निकालना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं मैं आप लोग को मैं एक, एक बार दिखा देता हूँ L section of foundation ring beam. तो रिंग बीम का हम कटिंग लेंथ कैसे निकालेंगे, ये हमारा जो रिंग बीम होता है, जो राफ्ट के साथ में जो रिंग बीम लगता है उसी में से हमको कॉलम वर्टिकल जो जाते हैं, जिसके ऊपर हमारा सिक्स नोज या एट नोज कॉलम रहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपको इसका दिखाऊंगा टू लेग, ये टू लेग हमारा एक सेक्शन फाउंडेशन रिंग बीम है जो हमारा टू लेग है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऊपर में हमारा कितना दिया है, सोलह का चार नोज ऊपर में दिया है और बॉटम में हमारा बीस डाया का फोर नोज स्टील दिया और साइड साइड में हमारा कितना दिया है, बारह एम एम का दो इस साइड में दिया है, दो इस साइड में दिया है। और इसका जमा थिकनेस कितना है चार सौ और इसका हाइट कितना है आठ सौ एम एम है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपको पूरा डिटेल से मैं बता देता हूँ कि इसका हम जो ये स्टीरअप जो दिया है यहाँ पे, तो हम स्टीरअप का कटिंग लेंथ तो आप निकाल लीजिएगा, फिर मैं आपको इसका दिखा देता हूँ कि इसका हम कैसे निकालेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आपको पता ही था हमारा जो फाउंडेशन जो रिंग बीम, जिसमें से हमारा जो राफ्ट में जो रिंग बीम होता है, रिंग बीम से ही हम, हम कॉलम को हाइट ऊपर लेके जाते हैं। तो उसका जो हाइट कितना है आठ सौ एम एम और चौड़ाई कितना है चार सौ एम एम। ऊपर में हमारा सोलह का चार नोज है, बीस नीचे में हमारा बॉटम में बीस का फोर नोज है। यहाँ पर देख सकते हैं एक दो तीन चार और साइड साइड में बारह एम एम का दो दो दिया हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा क्या होगा, फर्स्ट बार जो आएगा ए बी सी डी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो स्टीरअप जो हुक जो रहेगा सी एम एम का, इसका हमारा कवर जो माइनस कर लेंगे थ्री हंड्रेड, ये हमारा सेवन हंड्रेड हो जाएगा। तो मैं आपको ये स्टीरअप का तो आप कटिंग लेंथ आप तो निकाल लीजिएगा, मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि डी का कटिंग लेंथ कैसे निकालना है, सी का, बी का और ए का। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पे ये हमारा जो रिंग बीम है, ये हमारा रिंग बीम है। ठीक है, ये जो सेक्शन है रिंग बीम एरिया सेक्शन है। तो हमारा सेंटर से यहाँ पे जो सेंटर से यहाँ तक का जो डिस्टेंस कितना दिया है 2.85 मीटर दिया हुआ है सेंटर से यहाँ तक का जो हमारा जहाँ से रिंग बीम चालू हो रहा है। ठीक है, तो जब हमारा यहाँ से या सेंटर से यहाँ तक का हमारा जब रेडियस पता चल गया तो उसके बाद हम कैसे उसका कटिंग लेंथ निकालेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जब रेडियस मालूम चल गया, ठीक है फ्रेंड्स, जब हमको रेडियस मालूम चल गया तो हमारा डी सी बी, तो हमारा जो रेडियस कितना था 2.85 मीटर था। ठीक है, जहाँ तक हमारा रिंग बीम स्टार्ट हो रहा है 2.85 मीटर, तो हमारा कवर जो आएगा कितना का पचास एम एम आएगा। तो पचास एम एम हम उसमें ऐड कर लेंगे, two point eight five zero जो हमारा था तो कितना हो जाएगा 2.9 हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, 2.9 हो जाएगा। तो हम सीधा सा हमारा फॉर्मूला होता है निकालने का, d equal to two pi r कर देंगे। ठीक है friends, d equal to two pi r करेंगे तो हमारा टू का टू का टू हो जाएगा, पाई का value three point one double four हो जाएगा और आर का हमारा वैल्यू पता ही चल गया कितना हम पचास एम एम कवर ऐड कर लिए। तो उसमें हमारा फर्स्ट जो डी बार था उसका लेंथ पता चल गया, उसका रेडियस जब मालूम चल गया तो हम इसका कैलकुलेशन करेंगे तो eighteen point two थ्री मीटर हमारा टोटल उसका कटिंग लेंथ निकल के आएगा। वैसे इसी का, ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा किसका कटिंग लेंथ निकल के आया, डी बार का, फर्स्ट जो बार था। उसके बाद हमको निकालना सी का, बी का और ए का। तो हमारा जब यहाँ से सेंटर से, सेंटर से पता ही था हमारा कितना था, टू पॉइंट सेंटर से आपका फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, मान लीजिए अपना यहाँ से यहाँ तक ये हमारा सेंटर है, ये हमारा रिंग बीम चालू हो रहा है, यहाँ तक का हमारा जो कटिंग लेंथ कितना आ रहा था, टू पॉइंट एट फाइव जीरो आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, हमारा कितना कहाँ से सेंटर से यहाँ तक का डी तक का कटिंग लेंथ हमारा रेडियस कितना आ रहा है, टू पॉइंट एट फाइव मीटर। हम इससे पचास एम एम एक्स्ट्रा ऐड कर लिए जो हमारा कवर था, ठीक है, तो टू पॉइंट एट फाइव था उसका हमको हो जाएगा टू पॉइंट नाइन हम मीटर हमारा रेडियस। जब हम रेडियस मालूम चल गया हम सीधा सा हम formula two pi R two pi R करेंगे तो हमारा इसका कटिंग लेंथ मालूम चल जाएगा। वैसे ही सेम टू सेम हमको मान लीजिए अब सी का निकालना है, तो जब यहाँ से हमारा यहाँ से यहाँ तक का हमारा टोटल स्टीरअप का साइज कितना है, थ्री हंड्रेड, पचास पचास का कवर कटिंग कर लिए तो थ्री हंड्रेड को हम डिवाइड करेंगे फोर पार्ट में। जब फोर पार्ट में हम जब डिवाइड करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स, जब हम फोर पार्ट में जब हम डिवाइड करेंगे तो इसका निकल के कितना आएगा, एक से इस डी के बाद अब सी पाने के लिए पचहत्तर एम एम हमको ऐड करेंगे। जो रेडियस कितना था हमारा 2.85 मीटर था, तो हमने उसमें 50 एम ऐड किया था, हमारा डी का रेडियस मालूम चल गया। उसमें हम और, और हम जब हम पचास एम ऐड कर दिए कितना हो गया, 2.9 हो गया। अब 2.9 में हम पचहत्तर एम ऐड और ऐड कर देंगे तो हमारा सी का रेडियस मालूम चल जाएगा। वैसा ही सेम टू सेम इसमें पचहत्तर हम और ऐड करेंगे तो बी का रेडियस मालूम चल गया। जब हम डी का लेंथ पता चल गया, डी का रेडियस मालूम चल गया, तो इसमें पचहत्तर हम ऐड किए तो हमारा सी का रेडियस मालूम चल गया। वैसे ही सेम टू सेम हम यहाँ पे वही फार्मूला में ऐड करेंगे, टू पाई आर करेंगे तो हमारा इसका भी सी का भी कटिंग लेंथ निकल के आ जाएगा। वैसे ही आपका जब बी का निकालना हो तो उसमें ही पचहत्तर एम ऐड कर लीजिए। यहाँ से हमारा टू पॉइंट एट फाइव में पचास एम ऐड किया, डी का मालूम चल गया, टू पॉइंट नाइन हो गया। टू पॉइंट नाइन में हम कितने कितना ऐड किया, पचहत्तर एम ऐड किया तो हमारा कितना निकल के आया, two point nine seven five metre निकल के आ गया। फिर अब उसमें हम ऐड करेंगे पचहत्तर एम तो हमारा बी का रेडियस, बी का रेडियस मालूम चल जाएगा। तो आप इस फार्मूला में पुट कर लीजिएगा टू पाई आर, उसका कटिंग लेंथ निकल के आ जाएगा। इस टाइप का तो आप निकाल ही लीजिएगा। मैं आपको दिखाता हूँ रेडियल बार का कटिंग लेंथ कैसे निकालेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को समझा देता हूँ कि रेडियल बार का कटिंग लेंथ कैसे निकालें। ग्रीन जो दिख रहा है यहाँ से देखिए, मेरा जो पेन जो दिख रहा है ग्रीन यहाँ से यहाँ तक जो गया है ये हमारा रेडियल बार है। ठीक है, जो हमारा सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस पता है कितना, 4.9 मीटर हम निकाल लेंगे। अगर नहीं भी दिया होगा तो हम डायमेंशन कैलकुलेशन करके हमको निकाल लेना है। सेंटर से ये दिया ऑलरेडी दिया हुआ है 4.9 मीटर। ठीक, अब हमारा सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस भी दिया है कितना, 2.05 मीटर दिया हुआ है। ठीक है, तो हम हमारा 4.9 में से 2.05 मीटर माइनस करेंगे तो हमारा यहाँ से यहाँ तक का कटिंग लेंथ मालूम चल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम इसमें जो हमारा जो इसका थिकनेस है राफ्ट का 400 है, तो 50-50 कवर माइनस कर लेंगे तो 300 का हमारा एल हो जाएगा। ये हमारा हुक जो है पचास एम एम का हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, मैं डायग्राम बना के मैं आपको समझा देता हूँ।
ठीक है फ्रेंड्स, मैं डायग्राम बना के आपको समझा, डायग्राम बनाया हूँ, मैं पूरा उसको डिटेल से समझा देता हूँ। सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना दिया हुआ ड्राइंग में 2.05 मीटर दिया हुआ है। सेंटर से इस लाइन का जहाँ हमारा कॉलम है, कॉलम ये रिंग बीम है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ से यहाँ कितना है 2.85 मीटर दिया हुआ है। फिर सेंटर से यहाँ तक का आउटर में कितना दिया है 3.25 मीटर। फिर सेंटर से आउटर तक कितना दिया 4.9 मीटर दिया हुआ है। तो हमारा यहाँ से यहाँ से रेडियल बार दिया हुआ है यहाँ तक का, तो 4.9 में से हम क्या करेंगे 2.8 हमारा 4 पॉइंट हमारा जो रेडियल बार दिया हुआ है यहाँ से दिया फ्रेंड, वहाँ यहाँ से नहीं बल्कि यहाँ से दिया हुआ है। तो हमारा 4.9 में से 2.05 मीटर हम माइनस करेंगे तो हमारा ये कटिंग लेंथ निकल के आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, रेडियल बार का शेप मैं बना दे बना रखा हूँ, ठीक है। ये हमारा 300 का 400 का हमारा क्या था राफ्ट था, तो 350 50 कवर माइनस किया 300 का एल हो गया हमारा। हुक जो आगे कितना 50 एम एम का हुक रखना है और 2.85 मीटर इसका लेंथ निकल के आएगा, ठीक है। और टोटल नंबर ऑफ बार्स वो मैं आपको ड्राइंग में समझा देता हूँ कितना नंबर ऑफ बार्स आना है। एक बार फ्रेंड्स मैं एक बार ड्राइंग में फिर से आपको समझा देता हूँ। सेंटर से यहाँ पर देखिएगा, ध्यान से देखिए, यहाँ पे सेंटर से आउटर का डिस्टेंस कितना दिया 4.9 मीटर। जो हमारा रेडियल बार कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, दिख रहा है ना हुक यहाँ से, तो यहाँ तक का डिस्टेंस दिया हुआ कितना 2.05 मीटर। तो 4.9 में से 2.05 मीटर माइनस करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक का मालूम चल जाएगा। प्लस उसमें हम एल जो हमारा आ रहा है वो हम ऐड कर लेंगे, पचास हुक ऐड कर लेंगे तो हमारा रेडियल बार का कटिंग लेंथ निकल के आ जाएगा, ठीक है। ये क्या लिखा है यहाँ पर ध्यान से, रेडियल बार प्लस एच बारह M M dia bars eighty five centre to centre from two point zero five metre to four point nine metre, measure at two point eight five metre. जो इसका स्पेसिंग मेजर करना है कहाँ पे करना है 2.85 मीटर। वो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या लिखा है 2 पॉइंट, यहाँ पर ध्यान से देखिए 2.85 मीटर कहाँ से, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस। तो हमको जो चेक करना है यहाँ पर ही हमको स्पेसिंग चेक करना है कितना सेवन एटी फाइव, ठीक है फ्रेंड, 85 हमको centre to centre spacing check करना है। तो टोटल नंबर ऑफ बार्स आपको ऐसे ही से आपको मालूम चलेगा। तो हम कैसे, जब हमको यहाँ तक, यहाँ पर ही हमको स्पेसिंग चेक करना है तो आप क्या कीजिएगा, यहाँ से सेंटर से हमारा देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ से मेरे को और आप अच्छे से मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए सेंटर से यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मालूम चल गया था, टू पाई आर कर लीजिएगा। जब टू पाई आर करिएगा ना तो लेंथ निकल के आ जाएगा, यहाँ यहाँ पे लेंथ निकल के आ जाएगा। उसमें आप क्या कीजिएगा eighty five zero point zero eight five M M से आप डिवाइड कर दीजिएगा तो टोटल आपका रेडियल बार का लेंथ नंबर आपका निकल के आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं आपको इस सेक्शन में भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ध्यान से फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे होंगे। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आप लोग जरूर कुछ ना कुछ इस वीडियो में सीखे होंगे कि OHT ओवरहेड टैंक का राफ्ट का हम बीबीएस कैसे बनाते हैं। मैं आशा कर इस वीडियो में पूरा मैं टॉपिक कवर करने का कोशिश किया हूँ। तो आशा करता हूँ आप लोग इस वीडियो में जरूर कुछ ना कुछ सीखे होंगे। Thank you watching my video.